Hello and welcome you world affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now recently हमने देखा है कि दिल्ली के चीफ मिनिस्टर Arvind Kejriwal जी ने यह कहा है कि भारत की करेंसी पर लक्ष्मी जी गणेश जी की फोटो होनी चाहिए। यहाँ पर आप देख पाओगे put Laxmi Ganesh photo on currency notes. ये अपील करी है दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ने PM Modi को। अगेन ये मैं कहूँगा काफ़ी बड़ी स्टेटमेंट है क्योंकि ये कोई इंटरव्यू के दौरान कोई सुझाव नहीं है, इन्होंने जेन्युइनली अपील करी है कि प्लीज़ आप ऐसा कर दीजिए। इससे होगा क्या इनके हिसाब से, इससे भारत की जो इकोनॉमी है ये इंप्रूव हो जाएगी। इन्होंने कहा है कि फ्रेश करेंसी नोट्स आप प्रिंट करिए, इसमें गणेश जी और लक्ष्मी जी की यहाँ पर फोटो होगी। तो डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ने कहा क्या है, इंडोनेशिया का यहाँ पर क्या एग्जाम्पल दिया गया, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इसरो चंद्रयान थ्री मिशन लॉन्च करेगा किस साल में? हाल ही में इसरो ने इसको लेकर एक स्टेटमेंट दी है, तो आपको बताना है कि चंद्रयान थ्री कब लॉन्च होगा, दो हज़ार तेईस में, दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार सत्ताईस में या फिर दो हज़ार अट्ठाईस में। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ना जो पूरी स्टेटमेंट आप अगर देखोगे दिल्ली के चीफ मिनिस्टर Arvind Kejriwal जी की, तो उन्होंने ये कहा है कि भारत की इकोनॉमी रिकवर नहीं कर रही। इनका ये मानना है कि we can all see that our economy is not recovering. हम सब लोग ये चाहते हैं कि भारत एक डेवलप्ड कंट्री बन जाए। ये बात रिसेंटली हमारे पीएम ने भी कही है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने रिसेंटली दिया है भारत को एक टारगेट कि 2047 तक भारत को बनना होगा एक विकसित देश। तो ये कह रहे हैं कि हम सब चाहते हैं कि भारत एक विकसित देश बन जाए, मगर उसके लिए हमको बहुत सारा काम करना होगा, बहुत सारे एफर्ट्स अपनी जगह है, मगर साथ ही साथ हमको अगर गॉड्स की अगर ब्लेसिंग मिलती है, उनका आशीर्वाद मिलता है, तो उससे हमको और बल मिलेगा। तो इसलिए ये कह रहे हैं कि जो हमारे करेंसी नोट्स हैं वहाँ पर लक्ष्मी जी गणेश जी की अगर फोटो आ जाती है तो इससे एक काफ़ी पॉजिटिव स्पिरिट आएगा। फिर इन्होंने एक अपील करी है केंद्र सरकार को और PM Modi को कि बिल्कुल आप ये फोटो लगा दीजिए। हालांकि इन्होंने ये बात ऐड करी है कि मैं ये नहीं कह रहा कि गांधी जी की फोटो हटा के आप लक्ष्मी जी गणेश जी की फोटो लगा दो, ये कह रहे हैं कि एक और सीरीज ऑफ नोट्स आप रिलीज कर दो। वैसे देखो दुनिया भर में नोट्स की बहुत सारी सीरीज आती है, इंडिया में भी आप अगर देखो तो नए नोट आते रहते हैं, तो कुछ नए नोट हम रिलीज कर सकते हैं, वहां पर हिंदू देवी देवताओं की फोटो भी आपको मिलेगी। अब Kejriwal जी की जो स्टेटमेंट है इसको अगर हम एनालाइज करें तो indian economy की वैसे अगर हम बात करें ना, तो आज के समय इंडिया फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है दुनिया में। यहाँ पर आप देख पाओगे आईएमएफ की प्रोजेक्शन ये कहती है कि दो हज़ार इक्कीस में इंडिया की ग्रोथ रेट थी एट पॉइंट सेवन परसेंट और इस फाइनेंशियल ईयर में हम लोग ग्रो करेंगे सिक्स पॉइंट एट परसेंट के आसपास और फिर अगले फाइनेंशियल ईयर में हम लोग ग्रो कर जाएंगे सिक्स पॉइंट वन परसेंट के आसपास। जो आप अगर कंपेयर करोगे यूएस, चाइना, बाकी इकोनॉमी से, इवन आप अगर कह लो कुछ डेवलपिंग वर्ल्ड की इकोनॉमी है उसे कंपेयर करना, जैसे कि ब्राज़ील हो गया या फिर मैक्सिको हो गया, तो उससे भी हम काफ़ी ज़रा तेज़ ग्रो कर रहे हैं। मगर मैं ये कहूँगा कि भारत की जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से शायद 6.1 या फिर इवन 6.8 परसेंट काफ़ी नहीं है। हमको जेन्युइनली 8 से लेकर 9 परसेंट पे कॉन्स्टेंटली ग्रो करना होगा अगर हमको 2047 का जो टारगेट है ये रीच करना है। तो जहाँ तक बात आती है इकोनॉमिक ग्रोथ की, मैं ये नहीं कहूँगा कि हम बहुत बुरा कर रहे हैं, हाँ इंप्रूवमेंट की गुंजाइश हमेशा रहती है, मगर इस पर्टिकुलर केस में मामला थोड़ा बहुत ठीक ठाक है। मेन देखो यहाँ पे दर्द आता है करेंसी वैल्यूएशन के इशू को लेकर। मेरे ख्याल से Kejriwal ये बोलना चाहते थे कि करेंसी लगातार गिरती जा रही है तो कहीं ना कहीं करेंसी को हमको बल देना चाहिए। अब Indian currency को अगर हम देखें डॉलर के हिसाब से तो एक डॉलर के इक्विवेलेंट आपको आज के समय मिल जाएंगे 82 इंडियन रुपीस, और इन द फ्यूचर और गिरावट हो सकती है। कई एक्सपर्ट्स ने कहा है कि रुपी आराम से 84 तोड़ देगा, 85 की भी बात चल रही है, क्योंकि रीजन देखिए ये है कि यूएस डॉलर लगातार स्ट्रांग होता जा रहा है। दुनिया भर में आप देखोगे करेंसीज की पिटाई हुई है, ना सिर्फ Indian rupee, even Chinese yuan, Japanese yen, किसी को बख्शा नहीं गया। आ, इंडियन रुपी पे फोकस इसलिए जाता है क्योंकि भारत सरकार ऑलरेडी ना 100 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा का अमाउंट खर्च चुकी है रुपी को बचाने में। जी हाँ, आपको पता होगा हमारा जो विदेशी मुद्रा भंडार था जो एक टाइम पर साढ़े छह सौ बिलियन डॉलर्स के आसपास था, अब ये गिर गिर कर 520 बिलियन डॉलर्स के आसपास हो चुका है। हमने बहुत सा पैसा 100 बिलियन डॉलर से भी ऊपर का अमाउंट खर्च दिया अपनी करेंसी को बचाने में। ये अमाउंट कैसे खर्चा? बेसिकली इंटरनेशनल मार्केट में जाकर ना हमने अपनी खुद की करेंसी परचेज करी ताकि इसकी जो वैल्यूएशन है ये कुछ हद तक ऐसा ही है कि मान लो आपकी दुकान है टी शर्ट्स की, आपकी टी शर्ट बिक नहीं रही तो आप अपने सेविंग अकाउंट से पैसे निकाल कर खुद अपनी टी शर्ट परचेज कर रहे हो ताकि आप दिखा पाओ कि कुछ ट्रांजैक्शन हुई हैं, कुछ आपकी टी शर्ट्स बिकी हैं और आपकी टी शर्ट्स की जो वैल्यू है मार्केट में ये थोड़ी बहुत बनी रहे। और जिस तरीके से हम लोग अपना विदेशी मुद्रा भंडार खर्च रहे हैं ना, हम लोग अब पहुंच चुके हैं सिक्स रैंक पर। मुझे अच्छे से याद है मैंने वीडियो बनाई थी कि भारत विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में रशिया से आगे निकल चुका है और स्विट्जरलैंड के पीछे हम चौथे स्पॉट पे आ गए थे आज से कुछ महीने पहले, मगर स्थिति ऐसी हो गई है कि हमको विदेशी मुद्रा भंडार खर्चना पड़ा और अब आप देखोगे ताइवान के भी पीछे हो गया इंडिया फॉरेक्स रिजर्व के मामले में। और हो सकता है कि इन द फ्यूचर हमको विदेशी मुद्रा भंडार और भी खर्चना पड़े और हम सऊदी अरेबिया के भी नीचे गिर जाएं। तो ये सब चीजें देखते हुए Kejriwal जी ने यहाँ पर यह कहा है कि मैं ये नहीं कह रहा कि महात्मा गांधी जी की फोटो आप हटा दो, महात्मा गांधी जी की फोटो बनी रहेगी। बिसाइड्स महात्मा गांधी जी हम लक्ष्मी गणेश जी की जो फोटो वाली करेंसी है ये कर सकते हैं सर्कुलेट। इससे होगा क्या कि इंडिया की जो इकोनॉमी है ये बैक ऑन ट्रैक आ जाएगी। फिर आगे उन्होंने एक एग्जाम्पल भी दिया है इंडोनेशिया का, ये आपने पचासी बार सुना होगा। मैंने इस टॉपिक पर कुछ महीने पहले एक शॉर्ट वीडियो भी करी थी अपलोड, यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इंडोनेशिया एक ऐसा देश है जहां पर आपको मुस्लिम मेजोरिटी मिलेगी, हालांकि Indonesia as a country Hindu religion को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करता है, मगर फिर भी आप अगर देखो तो Indonesia being a Muslim majority country, दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम पॉपुलेशन वाला कंट्री है इंडोनेशिया। सिर्फ 2-3% यहाँ पर हिंदू आपको मिलेंगे, तब भी इंडोनेशिया में आपको ऐसे नोट मिलेंगे, करेंसी नोट मिलेंगे जहां पर गणेश जी की फोटो है। यहाँ पर आप देख पाओगे इंडोनेशियन रुपया की एक फोटो है, 20,000 इंडोनेशियन रुपया, और यहाँ पर आप देख पाओगे गणेश जी की फोटो भी आपको दिख जाएगी। और इंडोनेशिया के बारे में वैसे मैं आपको ये बता दूं कि ये एक ऐसा कंट्री है जो महाभारत और रामायण की जो इनकी रूट्स है, जो इनका इतिहास है, उसको ये लोग रिजेक्ट नहीं करते। आप पूरे इंडोनेशिया में देखो तो आपको अर्जुन, कृष्ण जी की बहुत सारी मूर्तियां मिलेंगी। उसके अलावा इंडोनेशिया के जो पहले प्रेसिडेंट जिन्होंने जवाहरलाल नेहरू जी के साथ मिलकर N A M, non aligned movement start करी थी, इनका नाम था प्रेसिडेंट सुकार्नो। जो ये नाम है ना सुकार्नो, इस पे आप फोकस करिए, ये नाम लिया गया है महाभारत के शूरवीर कर्ण से। और प्रेसिडेंट सुकार्नो की जब एक बेटी हुई तो उस वक्त ओडिशा के जो चीफ मिनिस्टर थे उन्होंने नाम दिया इनकी बेटी को मेगावती सुकार्नो पुत्री। मेगावती आपको पता होगा एक संस्कृत वर्ड है, इसका मतलब होता है क्लाउड गॉडेस। और लोग वैसे ज़्यादातर इस नोट पे ही फोकस करते हैं। इसके अलावा भी वैसे मैं आपको बता दूं कि मोस्ट रिसेंटली इंडोनेशिया ने ये नोट भी किया था सर्कुलेट। यहाँ पे आप देख पाओगे एक मंदिर की फोटो आपको मिलेगी। ये मंदिर है लीमा पुला मंदिर। ये एक्चुअली एक बहुत ही फेमस शिव टेम्पल है बाली इंडोनेशिया में। तो ना सिर्फ गणेश जी की फोटो, कई जो हिंदू मंदिर हैं उनकी भी फोटो आपको मिलेगी इंडोनेशिया की करेंसी पर। मगर अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या ये सब करने से इनको इकोनॉमिकली बेनिफिट हुआ है? अब इसको देखने का नजरिया हो सकता है आपका। अब मेरे हिसाब से तो देखिए, एक कंट्री की जो डेवलपमेंट है ना, जेन्युइन डेवलपमेंट आपको तय करनी है, तो आप देखो यूनाइटेड नेशंस का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, उसमें आप नोट करो कि इंडोनेशिया की रैंक है 114, इंडिया की रैंक है अभी 132। मगर करेंसी वैल्यू की वैसे अगर हम बात करें तो हिस्टोरिकली आप अगर देखो तो इंडोनेशिया की करेंसी काफ़ी क्रैश कर गई थी नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज़ के आसपास, और इसलिए आज के समय अगर आपके पास एक इंडियन रुपी है तो उसके बदले में आपको मिल जाएंगे लगभग 190 इंडोनेशियन रुपया। तो यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, क्या आपके हिसाब से गणेश जी लक्ष्मी जी की फोटो होनी चाहिए हमारी करेंसी पर? क्या आप मानते हैं कि इससे जेन्युइनली कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव स्पिरिट आएगा? लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। वैसे मैं आपको बता दूं कि आईएमएफ ने यह कहा है कि इंडिया को जेन्युइनली अगर एक 10 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बननी है इन द नियर फ्यूचर, एक डेवलप्ड कंट्री बनना है, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा की स्ट्रक्चरल रिफॉर्म चाहिए होंगे हेल्थ में, ह्यूमन कैपिटल में, एजुकेशन में। यहाँ पे हमको पैसा खर्चना होगा, इंश्योर करना होगा कि हमारे यहाँ जो लोग हैं ये स्किल्ड हो, इनके पास जॉब्स हो, तभी इवेंचुअली क्या होगा कि हमारे देश में समृद्धि आएगी, पैसा आएगा, लोगों का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है ये इंप्रूव करेगा। बट अगेन जब भगवान का आशीर्वाद हो तो जो रास्ता होता है वो डेफिनेटली थोड़ा बहुत आसान हो ही जाता है। ना फाइनली वापस आते हैं क्वेश्चन की तरफ के इसरो चंद्रयान 3 मिशन किस साल में लॉन्च करेगा? तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन Option A 2023 is the right answer. यहाँ पर आप देख पाओगे चंद्रयान थ्री ऑलमोस्ट रेडी, इसको जून 2023 में लॉन्च कर दिया जाएगा। I am very excited for this, I hope this is a huge success. Finally यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली upsc एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं जेन्युइन तरीके से, तो आप unacademy का स्पेशल कॉम्बो पैकेज परचेज कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक इस कॉम्बो पैकेज का। नाउ इस कॉम्बो पैकेज की खास बात यह है कि आपको यहाँ पर प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की तैयारी करने का मौका मिलता है इन अ सिंगल परचेज। ये सारे जो आप कोर्सेज हैं अलग-अलग परचेज करोगे तो ten to fifteen thousand rupees आपको एक्स्ट्रा पे करने होंगे, तो कॉम्बो में वैसे ही आपकी सेविंग होती है। तो अगर मान लीजिए अभी आपका प्लान है कि आप दो तीन साल में आराम से upsc के एग्जाम का एक प्रॉपर अटेम्प्ट देंगे, तो जो छत्तीस महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं कभी भी पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करो PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will start falling. सिर्फ तीन हज़ार रुपये में upsc ऑप्शनल, प्रीलिम्स, मेंस तीनों की तैयारी आप कर सकते हैं with Unacademy. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.